Welcome to new lesson. कल के लेसन में आपने सीखा था अबाउट एड रैंक, प्लस हमने समझा था कि क्वालिटी स्कोर क्या होता है। आज के लेसन में आप सीखोगे about Google search ads campaign structure. ठीक है, तो आप समझोगे कि गूगल सर्च ads जो बनती हैं उसमें क्या क्या चीजें होती हैं, क्या स्ट्रक्चर होता है, ताकि आप चीजों को सही से क्रिएट कर सको। आप एक सिंपल एग्जांपल से समझो, जैसे हम घर बनाते हैं तो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस होता है, है ना। पहले उसका डिजाइन तैयार होता है घर का, then आप फाउंडेशन बनाते हो, नींव बनाते हो, then ground floor, then first floor, then and so on. अगर आपको बेसमेंट बनानी है then पहले आप बेसमेंट बनाते हो और फिर ग्राउंड फर्स्ट, ऐसे। ऐसा कभी नहीं होता कि आप सीधे फोर्थ फ्लोर बना रहे हो या सीधे फिफ्थ फ्लोर बना रहे हो या सीधे फर्स्ट फ्लोर बना रहे हो, ऐसे नहीं होता। जब तक फाउंडेशन नहीं है तब तक कुछ नहीं कर सकते। और फाउंडेशन से पहले जरूरी है कि आपके पास एक स्ट्रक्चर हो कि कैसा घर आपको बनाना है। अगर आपके पास कोई फिक्स्ड स्ट्रक्चर नहीं होगा तो आप चीजों को बार बार चेंज करोगे। ठीक है, तो अभी हम समझेंगे कि Google ads, to be specific Google search ads का कैसा स्ट्रक्चर होता है। तो अभी हम अभी मैं Google Ads अकाउंट में लॉग्ड इन हूं। ठीक है, सीधे मैं गया ads dot google dot com, जहां पे हम लोगों ने दो तीन क्लास पहले अकाउंट बनाया था, और यहाँ पे मैंने लॉग इन किया है Google Ads के अंदर। ठीक है, अब यहाँ पे देखो आपके पास ऑप्शन है कैंपेन्स। ठीक है, तो जैसे ही मैं क्लिक करूंगा कैंपेन्स, मेरे पास ऑप्शन आएगा नया कैंपेन बनाने का। ठीक है, नया कैंपेन बनाने का ऑप्शन आ रहा है। तो जैसे ही मैं क्लिक करूंगा न्यू कैंपेन, देखो यहाँ पे दो ऑप्शन आए, पहला न्यू कैंपेन और दूसरा है load campaign settings. New campaign तो आप समझ ही गए कि आपको एक नया कैंपेन बनाना है। दूसरा ऑप्शन क्या है, लोड कैंपेन सेटिंग्स। इसका मतलब अगर आपने पास्ट में कोई कैंपेन बनाया हुआ है तो आप उसकी सेटिंग्स को इंपोर्ट कर सकते हो या उसकी सेटिंग्स को यूज कर सकते हो। अभी हम लोगों ने पास्ट में यहाँ तो कोई कैंपेन बनाया नहीं है, तो हम क्या करेंगे, न्यू कैंपेन। तो मैंने किया न्यू कैंपेन। Then Google आपको बड़े सारे ऑप्शन दे रहा है, इस पे हम बाद में बात करेंगे कभी। अभी देखो अगर मैं क्रिएट करता हूं create a campaign without a goal, then देखो गूगल मेरे से पूछ रहा है भैया आप किस टाइप की एड बनाना चाहते हो। देखो गूगल में कितने टाइप की ads दी गूगल ने हमें, search, display, shopping, video, app install और स्मार्ट कैंपेन, स्मार्ट ads. तो हम कौन सी बना रहे हैं, अभी हम सीख रहे हैं सर्च ads. ठीक है, तो मैं क्लिक करूंगा सर्च पे। अभी मैं कहां पे हूं, कैंपेन लेवल पे। ठीक है, कैंपेन लेवल पे ध्यान देना, अभी मैं हूं कैंपेन लेवल पे, और कैंपेन लेवल पे मैं क्या कर रहा हूं, गोल सेलेक्ट, सिंपल।
Goal select plus ad type select कर रहा हूं कैंपेन लेवल पे, यही कर रहा हूं और तो कुछ नहीं कर रहा। Then मैं आगे बढ़ूंगा तो मेरे पास आएगा, देखो मैंने सर्च ले लिया यहाँ पे, अभी इसको ऐसे ही छोड़ते हैं, इसको करता हूं कंटिन्यू। देखो अब क्या है मेरे पास, देखो कैंपेन मैं कर चुका हूं, अब मैं करूंगा एड ग्रुप, ठीक है, और एड ग्रुप के बाद मैं क्या करूंगा, एड, then final, ठीक है। तो कैसे काम करता है google, क्या क्या चीजें हैं Google Search ads में। Number one campaign, then campaign के अंदर है एड ग्रुप, और एड ग्रुप के अंदर आती हैं आपकी ads. अब एक कैंपेन के अंदर मल्टीपल एड ग्रुप मैं बना सकता हूं और हर एड ग्रुप के अंदर मैं मल्टीपल ads बना सकता हूं। बहुत ही बहुत ही ज्यादा सिंपल। तो हम कैंपेन पे थे, तो कैंपेन पे हमने सेलेक्ट किया था अपना गोल। Then जब हम आगे बढ़े तो आया हमारे पास एड ग्रुप। अब एड ग्रुप में हम क्या सेलेक्ट कर रहे हैं, तो एड ग्रुप में हम सेलेक्ट कर रहे हैं लोकेशन, एड कहाँ दिखानी है। एड ग्रुप में हम सेलेक्ट कर रहे हैं लैंग्वेज, किसको एड दिखानी है। Then audience हम सेलेक्ट कर रहे हैं, then हम सेलेक्ट कर रहे हैं बजट, then हम सेलेक्ट कर रहे हैं बिडिंग, ठीक है, और then हम सेलेक्ट कर रहे हैं कि शेड्यूल क्या होगी एड की, then हम एड रोटेशन सेलेक्ट कर रहे हैं। आगे की वीडियोस में मैं आपको एक एक चीज के बारे में बताऊंगा, तो आप टेंशन ना लो। ये डायनेमिक सर्च क्या होता है, कैंपेन के सब सीखोगे आप। अभी आप एक ये देखो कि स्ट्रक्चर करता काम कैसे करता है, then bidding, ठीक है, then आप देखोगे एड एक्सटेंशंस बड़े सारे होते हैं, तो क्या होते हैं एड एक्सटेंशंस, आप एड एक्सटेंशन सीखोगे, ठीक है। Then आप पहुंचोगे एड पे, तो जब आप एड पे पहुंचोगे तो एड पे आपको डिसाइड करना होगा आपकी एड कॉपी, कि क्या आप एड लिख रहे हो, क्या आप यू आर एल लिख रहे हो, ठीक है। अब देखो एड ग्रुप में वो मेरे से क्या पूछ रहा है, अब पूछ रहा है वो कीवर्ड्स, ठीक है, कीवर्ड्स पूछ रहा है, किस कीवर्ड पे एड चलाना चाहते हो। Then जब मैं आगे बढ़ूंगा then ये मेरे से पूछ रहा है ads, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल है, चार पांच स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं। नंबर वन कैंपेन, जहां आप डिसाइड करोगे अपना गोल, then आएगा आपका एड ग्रुप, जहां पे आप अपने अपने लोकेशन, लैंग्वेज, कीवर्ड्स ये सारी चीजें लोगे। Then आएगा आपके पास ads, जहां पे आप फाइनल अपनी एड बनाओगे। Then आपकी एड होगी कंफर्म, राइट। तो अब जो सिंपल है कि एक कैंपेन, तो सपोज करो आप प्रोटीन सप्लीमेंट्स बेच रहे हो, तो एक आप कैंपेन बनाओगे अराउंड प्रोटीन सप्लीमेंट्स। अब सपोज करो आपके पास बड़े सारे कीवर्ड्स हैं, तो हम आगे बात करेंगे अबाउट कीवर्ड स्ट्रेटजीज, ठीक है। तो इसके अंदर आप बड़े सारे बना दोगे एड ग्रुप, और then आप हर एड ग्रुप के अंदर बना दोगे बड़ी सारी ads, ठीक है, तो ये बहुत ही सिंपल तरीके से जो अपना गूगल एडवर्ड्स है उसका कैंपेन स्ट्रक्चर काम करता है। ठीक है, दूसरी चीज एक और मेरे को जो आपको बतानी है इस वीडियो में वो है अबाउट बिलिंग। ठीक है, about billing again Google ads में भी क्या होता है, गूगल जीएसटी डिडक्ट करता है अठारह परसेंट। ठीक है, तो जैसे सपोज करो आप हजार रुपए आपने गूगल में ऐड किए तो इसमें से गूगल अठारह परसेंट जीएसटी काट लेगा और बाकी आप अपनी ads में लगा सकते हो। अगेन अगर आपके पास जीएसटी नंबर नहीं है तो आप इस अठारह परसेंट ये आपके लिए लॉस है, आप इसका इनपुट नहीं ले पाओगे। तो बेस्ट है कि आप अपने अकाउंटेंट से या सीए से बात करके एक जीएसटी नंबर ले लो। और मैं आपको बताता हूं बिलिंग सेट कैसे की जाती है। तो आप टूल्स एंड सेटिंग्स में जाओगे, टूल्स एंड सेटिंग्स, then आपके पास देखो यहाँ पे एक ऑप्शन है बिलिंग सेटिंग्स, तो आप जाओगे बिलिंग सेटिंग्स के अंदर और जैसे ही आप बिलिंग सेटिंग में आओगे गूगल देखो आपसे बोल रहा है कि भैया अपनी डिटेल्स सबमिट करो, राइट। अब जैसे ही आप अपनी डिटेल सबमिट करोगे आपको अपनी यहाँ पे सारी डिटेल्स डालनी है और आपको डिटेल सबमिट करनी है। अब यहाँ पे देखो दो ऑप्शन है पेमेंट के, एक है ऑटोमेटिक और एक है मैनुअल। तो अगर आप मैनुअल पेमेंट करते हो तो से सौ रुपए है तो आप गूगल में सौ रुपए ऐड कर सकते हो, मतलब मिनिमम एक बार में गूगल में आप मिनिमम पांच सौ ऐड कर सकते हो। ठीक है, तो ये पांच सौ जब आप ऐड करोगे तो ये गूगल में पड़े रहेंगे और जैसे ही आप ऐड रन करोगे तो इसी पांच सौ में से आपके पैसे डिडक्ट होते रहेंगे। अगर आप ऑटोमेटिक यूज करोगे तो गूगल क्या करेगा, ऑटोमेटिकली आपके कार्ड को चार्ज करता रहेगा। ठीक है, ऑटोमेटिकली आपके कार्ड को चार्ज करता रहेगा और जो भी आप यूज करोगे ऐड आपके पैसे ऑटोमेटिकली कटते रहेंगे। ठीक है, तो ये दो पेमेंट मेथड हैं। इसके अलावा अगर आप मैनुअल पेमेंट कर ऑटो सॉरी अगर आप मैनुअल पेमेंट्स करते हो तो आप पेटीएम वगैरह सब यूज कर सकते हो। ठीक है, पेटीएम वगैरह का भी ऑप्शन आता है गूगल के अंदर, तो आप वो भी यूज कर सकते हो। ठीक है, तो मेक श्योर कि आपके पास जीएसटी है ताकि आप इजीली ads रन कर सको, आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। इसके अलावा बिलिंग समरी में भी जा सकते हो। बिलिंग समरी में जब आप जाओगे तो आपको सारी बिलिंग, अभी बिलिंग समरी आ नहीं रही है मेरे पास क्योंकि ये नया एड अकाउंट है तो यहाँ पे मुझे बिलिंग समरी दिख नहीं रहा। ठीक है, so this is it about billing. या आपके आपको यहाँ पे कंट्री सेलेक्ट करनी है, then यहाँ पे आप इंडिविजुअल हो या बिजनेस हो तो आप वो सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आप, आपका बिजनेस है तो मेक श्योर आप बिजनेस सेलेक्ट कर रहे हो। अगर आप as a individual ad run करते हो, आपका कोई बिजनेस नहीं है तो आप अपना business just as a individual register कर लो। Then देखो यहाँ पे दो ऑप्शन आ रहा है, रजिस्टर्ड इंडिविजुअल और अनरजिस्टर्ड इंडिविजुअल। तो अगर आप रजिस्टर्ड लोगे तो देखो आपसे मांग रहा है पैन नंबर और T A N number, then G S T number, right. तो आप अपना जीएसटी नंबर यहाँ पे लिख सकते हो और नीचे आप अपना एड्रेस लिख दो और फिर जो भी आपके पास पेमेंट मेथड्स हैं आप वो अपने पेमेंट मेथड यहाँ पे डाल दो।
ठीक है, तो बहुत ही सिंपल है, ऐसे आप google में अपनी बिलिंग कर सकते हो और अपने जो भी पेमेंट्स हैं वो आप ऐड कर सकते हो। ठीक है जी, so that's it from this lesson. इस लेसन में आपने सीखा अबाउट Google Ads structure, जिसमें आपने सीखा कि तीन तीन पार्ट्स में Google Ads बटा होता है। सबसे पहले आता है campaign, then we have ad set, sorry first आता है campaign, then we have ad group, then we have ads. Campaign पे आप ऑब्जेक्टिव वगैरह सेलेक्ट करते हो और ads के लेवल पे आप अपनी एड लिखते हो, कॉपी लिखते हो, यू आर एल लिखते हो और बाकी सारी चीजें आप करते हो एड ग्रुप लेवल पे। Then हमने देखा बिलिंग, तो आप टूल्स एंड सेटिंग्स में जाके, बिलिंग सेटिंग्स में जाके अपनी डिटेल्स एंटर करके अपनी बिलिंग यहाँ पे आप सेट कर सकते हो और google में पैसे ऐड कर सकते हो। ठीक है, तो that's it from today's lesson.